NCRT is क्यों important? अगर आप NCRT ध्यान से पढ़ते हैं, क्या चीज़ ये करने की कोशिश कर रहा है? NCRT की books की बात करें, तो ये basically जो NCRT की books होती हैं, इनका पहले आप important समझो कि ये important क्यों है? और हमें इसको इसको इस्तमाल कैसे करना चाहिए और myth क्या होते हैं? ये बड़ा important हो जाता है, important ये है, आप इसको बहुत ध्यान से समझना है, NCRT को लेकर आज इकदम नहीं नहीं बाते पता चलेंगे और आपको पता चलेगा कि कोईर कहां से निकालना हैं, जिसको आप छोड आपको कैसे सुनेशित कर सकते हैं, आगे चलते हैं, तो जो NCRT होती है, National Curriculum Framework 2005 Recommendation के हिसाब से बनी होती है, यानि हमारी राष्टी है, जो पाठिकरम framework है, उसके according बनी होती है, जब UPSC, आप जानते हैं कि राष्ट की सबसे बड़ी जो हमारी ये संस्ता है, एक्जाम ले जाती है, वो जब टेस्ट लेने जाएगे, एक एक्जाम है, तो टेस्ट लेने के लिए वो किस framework की तरफ देखेगी, पहली बात ध्यान समझेगा, वो NCRT जो की National Curriculum के हिसाब से है, एजुकेशन करिकुलम के हिसाब से, उसके तरफ वो देखेगी, कि भई, इसी को पढ़क कितना समझ पा रहे हैं, आप गलत को कितना हटा पा रहे हैं, प्री यही होता है, चार option दिये होते हैं, उसमें एक option सही होता है, तीन गलत होते हैं, तो यह देखता है कि पढ़ते समय आपने कितना जो है, वो डबलप्मेंट किया अपनी concept को, और कितना आपकी clarity of concept है, तो उस किसार हमने quality पढ़ दी, इस्ती पढ़ दी, वो कह रहा है कि पढ़कर तुम्हें पास समझ कितनी create हुई, अगर मैं कुछ information twist कर दूँ, कुछ नई information रख दूँ, तो आप इस वो कितना पकड़ पाते हैं, तो यहां पर clarity of concept बहुत important होता है, concept का मतलब होता है, कि मैं सभी धु आजा, तो भी मुझे समझ में आजाए कि मैं क्या कहना चाता हूँ, यह मेरा अफधाना क्या है, तो clarity of concept बहुत करने की बात नहीं कर रहा है, कि आपके concepts clear है या नहीं है, understanding आपकी है या नहीं है, दूसरा, कि जब वो exam लेगा, तो वो किसी एक राष्टी framework की तरफ देखेग और राष्टी framework में National curriculum flavor 2005 जो है, वो अभी तक हमारे यहां सिक्षा में चल रहा है, तो यानि NCRTs जो हमारी हैं, वो इसी base पे काम करती है, यानि अगर उसको student की clarity of concept चेक करना है, तो NCRT उसके लिए एक authentic source हो जाता है, एक बहुत important source हमें यहां पर होता हुआ दिखाई पड़त 40% का दारा बरहा कर प्री में इतना जादा question कैसे उन्होंने prevail कर दिया, इतना जादा जो है अपना input कैसे दे दिया है, तो चलिए, हम यहां पर बात करते हैं clarity of concepts की, clarity of concepts क्या होते हैं, यानि कि अवधानाओं की इस पश्चता किसे कहते हैं, और क्यों NCRT मेरी मदद करने जा और क्यों जो beginner हैं, या जिन्होंने इस बार pre दिया, उनसे गलती हुई या वो नहीं crack कर पाए, वो किस तरह से NCRT का प्रयोग करके, अपनी जो सफलता है, उसको सुनेशिद कर सकते हैं, तो concepts का मतलब क्या होता है, और क्यों NCRT और National Curriculum जो framework 2005 है, राश्टी है, जो particular हमारा framework है, वो कैसे आपको मदद करेगा, इसकी इसपष्ट आपके दिमाग में होनी चाहिए, चलिए, बात करते हैं, जब हम NCRT को देखते हैं, तो इस पे हमें दो इसपष्ट विभाजन देखने को मिलते हैं, यहाँ पर हमें दो पहले से मिलते हैं, कि नई वाली NCRT पढ़े या पुरानी वाली पढ़े हैं, तो इस पर मैं पहले भी चर्चा कर चुका हूँ, फिर से मैं बता दे रहा हूँ, कि हम नई की तरफ जाएंगे, क्यों? क्यों क्योंकि आपका जो UPSC exam लेगा, वो रास्टी framework के हिसाब से लेगा, और जो नई NCRTs हैं, जो market में available है, exam है, यह क्य में तो नहीं दी जारी है, तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, कि इसका मतलब है कि वो किस पर emphasis करेंगे, वो new NCRT पर emphasis करेंगे, कि जो नई understanding है, अब पहले यह समझे कि नई NCRT और पुरानी NCRT में क्या फरक आता है, जब आप new NCRT जाते, तो वो basically संस्थाओं, इतिहास भूगोल में होने वाले विकास के करम, तथा उन पर होने वाले प्रभाव, मेरी बात को ध्यार समझेगा, एक तो विकास का करम, sequence of development and their effects और उनके होने वाले प्रभाव के बारे में, question ज़्यादा से ज़्यादा रहा है, समाच पर प्रभाव, परियावरण पर प्रभाव, ह इनका एक बहुत बड़ा विकास का करम, क्योंकि हम एक लोगतंतर के रूप में, हम एक राष्ट के रूप में, हम लगातार डवलप हो रहे हैं, हम लगातार आगे बढ़ रहे हैं, इस बात को समझेगा, अगर आज की class आपको मेरी समझ में आ गई, तो आपको UPSC का orientation समझ म है, तो ये जानना हमारे लिए बहुत ही important हो जाता है किसी भी segment में, अगर तुम नई NCRT उठा कर देखोगे, तो इसमें NCRT में पुरानी NCRT के comparison में कुछ बहुत अलग-अलग topics दिये गए, जहां पर पुरानी NCRT में development का जो sequence उस पे जादा focus किया गया है, यानि विकास के क अगर एक राजसत्ता इतिहास में कोई एक dynasty आती है, कोई वन्श आता है, कोई भी चीज बदल रही है, तो उसके effects क्या generate हो रहे हैं, तो यहां पर जो है, यह पुरानी NCRT में missing है, यहां effects जो होते हैं, अबलब बिलकु नए नए topic, आपने देखा art and culture आ जा रहा है, किस तरह किसे नहीं नहीं खुदाई हो रही है, किस सरसे साच ही कठा किये जा रहे है, इतिहास का काल करम कैसे बदल रहा है, तो इन सब के साथ जो effect basis है, यह प्रभाव, उसको नहीं NCRT में focus किया गया है, जैसे मालीजी जोगरफी है, तो जब आप पुरानी जोगरफी पढ़ते हैं मैं आपको यह पता होगा, जोगरफी पढ़ने वाला हर इस्टोट जानता है कि आज क्लाइमिटिक चेंज एक बहुत बड़ा important factor है, आज उसके effects बहुत जादा माने जा रहे है, आज सायद ही इस प्रकृति में कोई हिस्सा बचा हो जिसके उपर जलवाई परिवर्तन के प् साथ करिएगा, अगर आज कोई मेरी बात आप तक बहुत जाती है, आपके लिए pre-crack करना बहुत आसान होगा, पुरानी NCRT डबलप्मेंट के sequence पर फोकस करती है, विकास के करम के बारें बताती है, लेकिन effects missing है, जिस तरह के contemporary effects आ रहे हैं, तो अनिशित काल के लिए बंद क चले जा रहे है, इंडेंजेंट categories, red list में बहुत ही चली जा रही है, इसका मतलब है हमें development के sequence के साथ, effects पर बहुत जादा focus करने की आवशकता है, इस बात को आप समझिएगा, नई NCRT काफी हद तक इसको justify करती है, और justify करने के लिए उन्होंने इसका structure change किया, पुरानी NCRT म इन सब को involve किया गया है, आप से question पूछा गया है, figures के मार्धियम से इसमें नई-नी चीज़ों को add-on करके बताया गया है, कि क्या-क्या चीज़ें इसमें हैं, तो इसके मार्धियम से आप देखिए नए-ने contemporary figures दिये गए हैं, ताकि अब ये क्यों बताया गया है, अब बताय किये, तो इस तरह से अगर हम देखते हैं, तो नई-NCRT सिर्फ हमें ये नहीं बताती कि राजसत्ताएं कैसे काम कर रही थी, युद्ध कैसे हुआ, किस करम में हुआ, साथ ही ये भी बता रही थी, ये समाज के अन्य हिस्सों में क्या-क्या प्रभाव उसके उत्पन हो रहे और दूसरा हमें effects को ध्यान रखना है, cause and effect, effect के साथ, cause भी ये काफी हद तक, यानि प्रभाव, कारण और प्रभाव, ये लगातार इस पर अपना impact क्रियेट करते हैं, clear हुआ, तो ये धाना तो तरह हो गई कि हमें इसको कैसे इस्तमाल करना है, ये तीन चीज़ों का ध्यान पूछा कि NCIT की economic के लिए कौन सी बुक लें, यानि इसके दिमांग में है कि NCIT कोई एक part पढ़ना है, मैंने कई लोगों से बात किया, आप जयान से सुनिएगा, तो उन्होंने कहा कि सर 11-12-12 की पढ़ लो, आप से भी, मुझे बता ना कि अगर मेरी बात सही है, तो मुझे ह आया नामे जवाब देना, सर 11-12 की पढ़ लो more than enough है, ठीक है, 11-12 की पढ़ लो more than enough है, इसी में तो सब दिया हुआ है, क्लियर है, आपने भी ये पढ़ा होगा, सुना होगा, मुझे बताएं, कि आपने भी ये पढ़ा सुना है, कि NCIT पूरी पढ़ने की जरूत नहीं है, 11- कार्मी की पढ़ लो more than enough है, हो जाता है काम, ये मुझे उस बंदे ने कहा जो pre एक बार qualify कर चुका था, इंटर्व्यू तक पहुंचा और इस बार उसका pre नहीं निकला, ये उस बंदे ने मुझसे कहा था, रे सर 11-12 की बहुत है, आप कहा ये छोटे-छोटे basic पढ़ाते हैं हम, चलिए, अब जड़ा देख लीजए इसमें, मित को तोड़िए, कम से कम history, अगर मैं यहां बात करूँ, history, geography, quality, ये तीन किताबे ऐसी हैं, जहां पर दो category है, एक 6 to 10, ये इसमें भी हमें 6 to 8 की category बना दूँ और 8 to 10 की category बना देता हूँ, ठीक है, ये मैं बना देता हूँ इसमें 6 to 8 की category और 8 to 10 की category, फिर 11 to 12 की category, अब आप समझना, आप चुकी क्या होता है, आपको बताने वाले और आप पढ़ने वाले, आपको ये लगता है कि हमें facts collect करने हैं, UPSC में, और इन facts को collect करके हम काफी कुछ अच्छा कर सकते हैं, राइट, हम इस facts को collect करके काफी और दर पहले आपको बताया कि आप UPSC में understanding important होती है, जो pre होता है, वो कहता है कि जो आपने पढ़ा है, उसमें concepts क्या clear है, कि अगर मैं आपको चार जो है, वो fact दूँ, उसमें से चार concept दूँ, उसमें से appropriate, यानि most accurate concept को आप हमारी लिए justify कर सकते हैं, इसका concept ही होता है, concept का म पातलब होता है कि किसी भी स्थित में मैंने उसकी अवधारना को, उसके understanding को डबलब कर लिया है, अब जरा ध्यान से इसको समझिएगा, जब आप इसको इस नजरी से पढ़ते हैं, ग्यार्वी बार्वी, आप अंदाजा लगाईए, understanding क्या होती है, जरा ध्यान समझेगा, understanding होगा, हो सकता है माता-पिता के मार खाने की डर से, अब जरा मेरी psychology को समझेगा, जो point है, हो सकता है उसको रट भी डाले, उसको याद भी हो जाए किसी तरह से, लेकिन उसकी understanding डबलब नहीं हो पाएगी, याद हो जाए तो अगर वही question उससे पूछ लिया गया, तो हो सकता ह और fact को mug up कर लेना, यादि रट लेना दो अलग-अलग चीज़े होती है, और understanding एक sequence में डबलब होता है, आपके साथ अगर मैं आपसे कहूँ हूँ, जैसे माली जाप में से कई बच्चे, इसमें मुझे सुन रहे होंगे, जो भी undergraduate होंगे, या भी 11-12 में होंगे, अगर अच किता सा मतलब होता है कि हमें एक segment एक जो है वो चीज़ें डबलब करने में टाइम लगता है, जब आप इन basic किताबों के साथ जाते हैं, जब 6-8 या 10 तक जाते हैं, तो basically, especially ये जो category group है, आपको लगता है कि यार ये बेकार है, ये सारी चीज़ें यहां तो मिल जाती है, ले तै करना पड़ेगा कि fact ये धेर सारे information और understanding ये दो category स्थापित की गई है, बहुत से chapter यहां से यहां जाते हैं, वही प्रत्वी की अंतरतम की सन्रचना 11th क्लास में भी हमें मिलती है, वही history हमें 11th और 12th क्लास में भी हमें मिलती है, वही करनाटक की लडाई, मैसूर की लडा कि इन किताबों का basically हमारा purpose क्या है, the success of this effort depends on the step that school principal and teachers will take to encourage children to reflect on their own learning and to pursue imaginative activities and questions, NCRT कहता है, और ये कहता है कि इसकी understanding develop होनी चाहिए, rather than कि facts को रटने के, तो यहां पर क्या होता है, बहुत सी ऐसी ऐसी चीज़ें हैं, ऐसे से question दिये होते हैं, जो आपको thinking process में लेकर जाते हैं, learning stage मानी जाती है, NLP के हिसाब से भी, ये age learning stage मानी जाती है, तो UPSC क्या करता है कई बार, वो समझता है कि ये student, आपकी tendency को बहुत अच्छी तरह जानता है, आप क्या पढ़ आपको उसकी पूरी नजर आपके उपर, ठीके, कौन सी photocopy चल रही है, कौन स में लेने है, आपका focus था, यार, गयार में, बड़े भीया ने बताया है, वो चार साल तैयरी कर चुके है, क्यार, क्विक कर लो, अच्छा हमें, क्विक सब्द बड़ा अच्छा लगता है, मेरे बड़ा दबाव आता है, वो जांक सर, क्विक खतम कर दिया करिए, जल्दी जल्दी खतम कर दिया, ठीक है, कोई बात नहीं है, तो मेगी जादर दिन खाओगे, तो तुम्हारा पेट भी उसी हिसाब से खराब होगा, टेंचन वाली बात नहीं है, UPSC मेगी नहीं है, और UPSC मेगी इस्टुएंट को, जो भी अचानक से जम कर गया है, उनको हटाना च जाता है, वो चाहता है कि ऐसे लोग इसके साथ जोड़ें, जिनके अंदर patience है, जिनके अंदर persistence है, लगातार काम करने की छमता है, धैरे है, वही लोग इसमें जुटे हैं, तो वो कहता है कि double up your understanding, तो ये बुक जो होती है, वो understanding को double up करने के लिए होती है, और इनको holistic way में प वहां तक पहुँच चुके हैं, तो वो आपके लिए बहुत जादा important हो जाता है, बहुत ही महत्पूर्ण हो जाता है, ready, यहाँ पर आप समझ गए, तो अब आपको क्या करना है, नई NCRT है पुरानी NCRT, नई, नई क्यों, क्योंकि आपको chronology of development जानना है, अगर आप नहीं जान पाएंगे, तो कभी understanding समझ ही नहीं पाएंगे, तो यहाँ पर भी development, chronology of development and cause and effect, यह बहुत important होता है, यही understanding का base होता है, और दूसरा, यह जो basic NCRTs हैं, यह आपको understanding में लेकर जाती हैं, कि मुझे understanding कैसे करनी, अगर आप इसको छोड़ रहे हैं, तो आपके लिए बड़ी इसको holistic way में पढ़ें, और holistic के साथ BTL, between the line, BTL का मतलब होता है कि इसमें आशय को समझना, आशय, मैंने पहले बताया था, जैसे PK ने कहा था, कि I love fish, तो इसका मतलब यह नहीं को तो आप fish को बहुत प्यार करते हैं, इसका मतलब आज lunch and dinner में मचली खाय जाएगी, आशय बड जब हम इसको line by line पढ़ने शुरू करते हैं, तो हम इसको सोचते हैं कि facts का हम notes बना लेंगे और हम याद कर लेंगे, हिमाले की चोटियां कौन सी ज़्यादा उची हैं और कौन सी नहीं है, सेनियां कहां कहां पाई जा रही, नदियां कौन सी दाएं से आ रही, बाएं से आ यह हम सोच रहें कि आप बच्चे करते हैं इस तरह हम अगर कर लेंगे तो हमारा geography का question निकल जाएगा, war कौन कौन सी हुई medieval time में, ancient time में हमने याद कर लिया, हो जाएगा, कौन कौन सी डाइनेस्थी थी, कौन कौन से उसके राजा थे, संस्तापक थे, हमारा हो जाएगा, ल या अगर हम democracy को development होने के पीछे, हमारी राज निर्मार की कौन कौन सी भावना है, जो है, वो संलगनती, ठीक है, कल्यानकारी राज्य में, कल्यान सब्से क्या तातपर्य है आपका, तो वो क्या होता है, वो indirect question पूछ रहा है, यानि वो आश्य है, जब हम तातपर्य, meaning, word use कर लगते हैं, तो वो क्या करता है, वो किसी एक चीज के साथ उसका development perspective पूछना शुरू कर देता है, तो development perspective जैसे ही वो पूछना शुरू कर देता है, BTL बहुत महत्पूर्ण हो जाता है, between the line, यानि teacher की जिम्मेदारी है, student जो पढ़ रहा है, उसकी जिम्मेदारी है, कि वो प जलवाई परिवर्तन को लेकर इतना concerned है, कि अब भारतिय परमपराओं में, यानि Indian culture में, कुछ ऐसा रहा है, जहां पर हम वसुधायव को तुम्मकम हमने जो कहा था, उसके पीछे हमारे पास एक हमारी lifestyle थी, क्या हमारा खान, पान, पहनावा, हमारे कपड़े कुछ इस तरह सीधा सा मतलब है, क्या हम भारती है, आज समस्या, आपने देखा कि ग्रेटा ने भी कहा कि भाई, बला, बला, हुआ, कुछ हुआ नहीं, और COP26 में धेर सारे लोग जोड़े, उन्होंने बड़ी-बड़ी बात है कि फिर चलेगे, 21 में, 22 में, 23 में, हर साल यही करते हैं वो, तो इसका सीधा सा मतलब है, क्या भारतियों के पास इसका सॉलूशन है, तो इसके लिए आपको पीछे जाना पड़ेगा, आशेम का मतलब होता है, उसके तातपरियों को समझना, और जिम्मेदारी होती है टीचर की, वो एक सब्जेक्ट के दूसरे सब्जेक्ट के साथ जो से जोड सकता हूँ, अर्थ्विवस्ता को क्या मैं समाज के साथ, Economy को Society के साथ जोड सकता हूँ, कहां कहां जोड सकता हूँ, Connectivity क्या है, संघर्ष क्या है, वो हमें दिखाई पड़ता है, तो दूसरा होता है Interlink और तीसरा होता है, NCRT खुद अपने आप में दो हजार से जा smart note methods होना चाहिए smart notes method होना चाहिए क्यों? ये 2000 से ज़्यादा pages जब तुम 56 से ज़्यादा किताबें इकठा करते हो और जब उनका गठर लगा तो किसे इन NCIT का गठर लगाना उठती नहीं आसानी से तो इतना information दिमांग में आएगा कहां से कैसे हम बरेंगे किस तरूफ करेंगे कि हमें इसको बार बार रिवाइस करना होगा क्यों क्योंकि understanding करने के लिए interlink करने के लिए जो revision होता है वो सबसे important शर्थ है अगर जो revision नहीं कर सकता वो जोड ही नहीं पाएगा, वो click ही नहीं करेगा जो BTL नहीं जानता वो कभी भी interlink नहीं कर सकता और जो interlink नहीं कर पाएगा वो एक subject को दूसरे subject के साथ जोड़कर उसका जो है वो तात पर नहीं निकाल पाएगा तो अगला होता smart note method इस तरह से NCIT पढ़ी जाती यह होता है NCIT पढ़ने का बिलकुल सही method यानि between the line यानि कि जो आशे समझते हो इसकी meaning को समझते हो कहना क्या चाहरा है अब एक page लिखा हुआ है लेकिन मेरे लिए दो word ही बहुत important है दो concept बहुत important है हो गया मेरा काम दूसरा interlink करना मेरा एक subject दूसरे subject का link कैसे कर सका इस बार economy का question देखिए आप economy का, core economy का question लेकर उन्होंने keen's economic के साथ जोड़ा उन्होंने welfare economics के साथ जोड़ा उन्होंने social economics के साथ जोड़ा कितना उन्होंने interlink किया इदर से उदर और smart note method जैसे हम लोग पढ़ाते समय LWMI method का use करते हैं less word more information method एक ऐसा method जिसके बाद शुड़ात में जब बच्चे आये तो उनको थोड़ी दिक्कत हो लेकिन जब सीख गए वो तो अब वो इसी के ही पारंगत हो गए उनको यही method में पूरा पढ़ाता ही हूँ, आज भी एक ऐसा teacher जो खुद अपने हाँ से notes बनाता और पढ़ाता है वो LWMI method हमने यहां develop किया So this is very important यह तीन चीज़े याद रखिएगा अगर आप NCRT के master बनना चाहते हैं अगर आप प्री में 50% question को hit करना चाहते हैं तो आपको NCRT सिर्फ एक book नहीं कोड़ा है आपका पूरा विमर्श रहता है NCRT पढ़नी है कि नहीं पढ़नी है तो यहां पर आपको क्या करना है BTL method इसके बाद interlink करना इसके बाद smart note method यानि कि LWMI, TM जो हम लोग thought mapping सिखाते हैं note art सिखाते हैं वो चीजें आपके साथ हो नहीं जब यह तीनों चीजें merge करोगे NCRT तुम्हारे pre को crack करने में तुम्हारे साथ कंदे से कंदा मिला लेगा otherwise यह information का इतना बड़ा bundle है जिससे आप कभी भी आप बाहर नहीं निकल पाओगे इन किताबों में एक खास बात लिखी गए ध्यान से पढ़ना और यह ज़रूरी भी है NCRT उठाने वाले हर व्यक्ति का उत्तरदाई तो इसको पढ़े और यह कहता है कि इसके बाद यह कहता है कि हम यहाँ कोशिश कर रहा है कि बच्चे जो है वो अपनी सोचने की चमता में जा सकें कहता है कि हम केवल रॉट लर्निंग नहीं कराना चाहते है कि आप केवल एकाडमिक बुक परो आप अंडरस्टैंडिंग करो और NCRD की किताबे actually में आपको अंडरस्टैंडिंग की तरफ लेकर जाती है यह इस एक्जाम का एक पर्पस है यह नेशन बिल्डिंग प्रोसेस है एक राष्ट निर्माल की प्रक्रिया है और जब आप सोचोगे है नहीं आप केवल एक्जाम के भैसे नहीं निकल पाओगे तो कभी भी आप राष्ट की ना तो चुनोतियां समझ पाओगे और नहीं उसके समाधान के लिए अपने आपको प्रेद कर पाओगे एलियन नहीं आएगा इस राष्ट का समाधान करना है यह हमें और आपको मिलकर करना है लेकिन हम तब कर पाएंगे जब अपने राष्ट की समस्याओं को लेकर हमारे अंदर चेतना होगी तो यह बड़ा एक डिफ्ट की बात होती है कि हमें हमारी सिक्षा को एक मकसद देना है और कम से कम जो लोग UPSC की तयारी कर रहे है या जो UPSC की तयारी का सपना देखना चाते है उनसे मेरा निवेधन है उनसे मेरा आगरह है रिक्वेस्ट है कि वो अपने अंदर राष्टी चेतना को जरूर लेकर आए क्योंकि ये सर्विस तुम्हें समविधान के अंतरगत इतनी शक्तियां देती है कि तुम हजारों लाखों की जिंदगियों में बहुत बड़ा चेंज लेकर आ सकते हो लेकिन वो चेंज की शुरुआत तुम्हारे अंदर से होनी चाहिए तुम्हारे अपने विचारों में तुम्हारे अनेशल बिल्डिंग प्रॉसेस होना चाहिए एक जो राष्ट इनवार तुम्हारा योगदान क्या होगा ऑफिसर बन के इस शक्ति का प्रियोग कैसे करोगे लोगों की जिंदगी को पॉजिटिव करने में हमेशा इसका ध्यान रखना और NCRT को इसी रूप में पढ़ना BTL, Interlink and Smart Node Method NCRT आपका हो जाएगा और NCRT को निकालने में आपको कोई भी हिचक नहीं होगी